नमस्कार प्यारे दर्शकों, स्वागत है आप सभी का the knowledge Guru के इस यूट्यूब चैनल पर। प्यारे दर्शकों, इस वीडियो में बताएंगे संकष्टी चतुर्थी कब है, इसका शुभ मुहूर्त क्या है, जानेंगे इस वीडियो में इसकी व्रत की जो तिथि है और महत्व क्या है, साथ में बताएंगे चंद्रोदय का समय क्या है, पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है। तो संकष्टी चतुर्थी क्यों मनाई जाती है, इस पर भी हम आपको जानकारी देंगे। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये जानकारी सभी के पास पहुंच सके। शुरू करते हैं वीडियो को। तो ज्येष्ठ यानी कि जेठ माह की शुरुआत हो चुकी है। ज्येष्ठ माह का सबसे पहला व्रत चतुर्थी तिथि को रखा जाएगा। ज्येष्ठ के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को एकदंत यानी संकष्टी चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन गणपति की पूजा करने वालों के हर कष्ट दूर हो जाते हैं और साधक को अपार खुशियां मिलती हैं। भगवान गणपति का एक नाम एकदंत भी है। इस दिन सूर्योदय से चंद्रोदय तक व्रत किया जाता है। चंद्रमा की पूजा के बाद ही व्रत का पारण का विधान है। तो आइए जानते हैं एकदंत संकष्टी चतुर्थी व्रत की क्या है पूजा विधि, क्या है डेट, शुभ मुहूर्त और महत्व। शुरू करते हैं वीडियो को। तो एकदंत संकष्टी चतुर्थी का व्रत 8 मई को रखा जाएगा। मान्यता है कि इस दिन व्रत रखकर गणपति बप्पा की पूजा करने से ज्ञान और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। तो क्या है इसका शुभ मुहूर्त? तो ज्येष्ठ माह की कृष्ण पक्ष चतुर्थी तिथि की शुरुआत 8 मई 2023 को शाम छह बजकर अठारह मिनट पर हो रही है। इसका समापन यानी 9 मई 2023 को शाम चार बजकर आठ मिनट पर होगा। इस दिन शाम को चंद्रोदय के बाद व्रत पारण किया जा किया जाता है। इस दिन शिव योग भी बन रहा है। ऐसे में गणपति की पूजा करने से शंकर भगवान का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। तो गणेश जी की पूजा का क्या है समय? तो पूजा का जो समय है शाम पाँच बजकर दो मिनट पर ये रहेगा, तो आठ बजकर दो मिनट तक कर सकते हैं। तो इसका शिव योग भी है। तो 8 मई को प्रातः दो बजकर तिरपन मिनट से 9 मई प्रातः बारह बजकर दस मिनट तक इसका शिव योग रहेगा। तो एक दिन संकष्टी चतुर्थी का चंद्रोदय क्या, क्या समय रहेगा? तो संकष्टी चतुर्थी व्रत में शाम को गणपति की पूजा की जाती है, फिर चंद्रमा को अर्घ भी देते हैं। मान्यता है कि चंद्रमा की पूजा के बिना ये व्रत अधूरा माना जाता है। एक दिन संकष्टी चतुर्थी के दिन चंद्रोदय रात नौ बजकर उनतीस मिनट पर निकलेगा। तो ये बड़ी खबर है। तो इसका महत्व क्या है, ये महत्व हम आपको जानकारी दे रहे हैं। तो एकदंत संकष्टी चतुर्थी का धार्मिक दृष्टि से बहुत महत्व होता है। इस दिन गणेश भगवान की पूजा करने से जीवन की सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं। अपनी सभी मनोकामनाओं को पूरा करने के लिए इस दिन व्रत रखने का भी विधान है। एकदंत संकष्टी चतुर्थी का व्रत सुख सौभाग्य दिलाता है। यदि आप संतान प्राप्ति का सुख भोगना चाहते हैं तो भी इस दिन विधि विधान से गणेश भगवान की पूजा कर सकते हैं। तो ये है बड़ी अपडेट।